तो आज हमें मिला है यह test ride के लिए यह है Pulsar NS 125 तो इसका specs हम चलते चलते दिखाएंगे मतलब इसका capabilities इसका top speed 0-100, 0-60 everything हम दिखाएंगे इस bike का तो हम motor vlog setup को लगा के हम हो चुके है फुर तो मिलते है बाइक पे बाइबाइब तो गाइज मतलब यह है Pulsar का 125 इसका sound सुनते है तो इसका sound है थोड़ा बेसी बेसी तो gear पर लगा के अब हम हो चुकेंगे फुर इसका speed ठीक था कि है मतलब speed नहीं मतलब pickup एक बाइब का दर है हमको कि इस bike पे ABS नहीं है मतलब इस पे आपको ABS मिलने वाला भी नहीं है तो इस bike का bumps पे ज्यादा पता नहीं चलता लेकिन suspension थोड़ा stiff side पे है सिटी के लिए यह बाइक बहुत अच्छा है और स्टुडेंस के लिए तो आप लोग अगर स्टुडेंस हो तो और बाइक खरीदना चाहते हो तो यह बाइक आप आराम से खरीद सकते हो क्योंकि इस bike का mileage ठीक ठाक है 125 CC का जो competition आ चुका है मतलब उस competition के लिए यह बाइक परफेक्ट है अपने मतलब प्राइस लिस्ट में 0-60 टेस्ट कर लेते है तो वी गो इंट्री तू वान कि प्राइस से तुक दाखे से नहीं तो कुऌैंट eight रस तो यह बचाहन गुद स्वास में अजागर वाया गुद से तितव侃 जाल प्राइस के नहीं से खरीथा आरामering के रढ़ जौब जौब जब हादा इस्टे जिए अभी कड़ी लेते हैं और कहां करेंगे कि प्रवाइब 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 लगता है इसको जिरो से हम्रे दाने में तो इन गड़ों में हम लेके जाएंगे ठीक है खुआ अधिक है ठीक था गड़ों पर भी मतलब अब्जोर अच्छा से कर लेते हैं इसको ज्यदा पता नहीं चलता मतलब आपको प्रवाइब गया प्रवाइब लागना नहीं कि मतलब अगर ढ़ूअग bank कि अल्ला के नाम हम वह लेपसाइड और अरस्टा ले लेंगे फिर वही पे इस बाइक का स्पैक शारा आपको दिखा देंगे मतलब बोलके सुना देंगे हमको पेट्रोल पमके अभी जरुरत नहीं है क्योंकि क्योंकि हमको पेट्रोल भी वो लो खुद दे रहे है कंपनी वा बाइक है वो स्टूदेंट्स के लिए जो अभी कॉलेज जाएंगे वो लो लोग 125 भी ले क्योंकि मतलब 125 या 150 CC जो आपको हाई माइलेज प्रवाइड करें और और क्या बोले और कम CC का होगा तो आप सेफ भी रहेंगे आपके पैरेंस आया दिला भी सकते है अगर आपका म अब हम लेफ साइड पर चले तो इस रास्ते पर आप इस बाइक को अराम से चला रहे हैं मतलब हम चला रहे हैं और आप देख रहे हैं तो यह वह रस्ता पर भी ठीक है सिर्फ इसका सीच जो है वो थोड़ा हाडर साइड पर है तो यही पर हम रोक लेते हैं अपने गारी को और गारी को रोकते ही हम स्पैक स्टार्ट कर देंगे बोलने एक एक करके तो गाई सबसे पहले इसको देख लेता है यह सेमी डीजिटल है यह अनलोग और बाकी सब डीजिटल ही बोलते है इसको तो मतलब एंद्श 60 और 200 जैसे है वैसाई है यह सेम मतलब ठीक ठाकी है पूराने वालों से इंस्पाइर मतलब अपने एलडर सिभलिंग से तो और बा तो इसका 125 का स्टिकरिंग है यहां पे और बिल्कुल मतलब यह पूरा कम्प्लीटली दिखने में नस 200 और 160 से सिमिलर है तो आप इसको बढ़िया से देख सकते है यह 160 और 200 का छोटा भाई इसको मान सकते है आप और इसका किक भी है यहां पे तो अगर सेल्प नहीं लिया तो किक मार के स्टार्ट कर सकते है हेडलाइट की बात करें तो इसमें अभी भी हेलो जैन ही है इसका टेल लाइट एलिदी है तो गाइज बाइक की बात करें तो इस बाइक का इंजिन पे है 12 होर्स पावर और इसका मैक्स तॉर्क है 11 एनेम का और इस बाइक का फ्यूल टेंक कैपासिटी है 12 लीटर्स का बाइक का रियर टाइर है 100 सेक्शन का और फ्रॉन टाइर 80 सेक्शन का सामने जो इस ब्रेक है वो इस ब्रेक 240 एम पा है और पीछे में है ड्रूम ब्रेक और आगे में वही टेलेसकॉप की सस्पेंशन और पीछे में जो pulser का adjustable suspension रहता है वही है बाइक की जो color है वो reddish type पे है और orange भी आप देख सकते है और red type पे भी है और इस पे जो white stretches है 160 लिखा 125 इस पे लिखा है और पीछे में भी 125 का stickering है और बाकी सब दिखने में as it is 200 and 160 का जैसा ही है तो गाइज इस बाइक का जो ground clearance है वह काफी ज्यादा है 179 mm का ground clearance जो मतलब इसका top speed जो है वह है 112 km का और इसका curve width 144 जो dry है ओके अब फिर से मोटो ब्लोग पर आते हैं तो मोटो ब्लोग पर बाखी के बाते हम वहीं प्रिखरेंगे वापस जा रहे है कि इसका वाइस थोड़ा बेसी है आप साउंड सुन लेजिए बाइक का कि ओके लेट्स को और जो बाइकर्स है उनके लिए स्टार्टिंग के लिए यह बाइक बहुत बढ़िया है मुझे पर्सनली आज ही चलाने को मिला मतलब 125 मेरे किसी दोस्त ने भी नहीं खड़ीदा कि मैं उसका रिवीव वीडियो बनाऊं मतलब हर बाइक का यहां पर अब रिवीव वीडियो बनाया जाएगा मेरे चैनल पर तो चैनल पर बने रहे और वीडियो देखते रहे मतलब पावर 125 सिसी का जो हम द्यूग चलाए थे उससे काफी अच्छा है और लीन देखिए हम कर सकते है इस पर इसमें देखिए हम खड़ा होके अग्कम बिनास इन बाइक्स इन रोड्स के लिए ही यह बाइक बनी है मतलब स्टीफ रोड के लिए स्टीफ बाइक कैसा लगा डाइलोग अच्छा लगा तो एक लाइक ठोक दीजेगा अभी फिर से हम 0 से 60 या 0 से 100 हो सकेगा तो 100 फिर नहीं होने से नहीं करके देखते हैं इस बाइक का माइलेज जो है वह बहुत बढ़िया है इस बाइक का माइलेज कंपेनी क्लेम करती है इस बाइक का मतलब माइलेज जो है वह 59 होगा और इस बाइक का 50 तो अराम से निकल जाएगा तो हम बहिया कट कुट कर सकता है इस पर कट समार के दिखा सकता है आप भी ले सकते है और अपनी गर्फ्रेंड को पीछे की सीट पर बहिया सब बैठा के ले जा सकता है हम आके पहुंच के है है इसकुल तिन आली यह स्पीट बंस भी मतलब देखिए 10-15 मितार डूरी पे एक-एक स्पीट बंस बहुत बड़े-बड़े जो हमारी मतलब सेहत के लिए भी खड़ाब है और हमारे बाइक के लिए भी यह ठीक ठाक नहीं है रुको भाईया हमको जाने दो प्लीज प्लीज जाने दो ना प्लीज हमको जाने दो प्लीज दो ना और यह हम निकल चुके बढ़िया दारुपी क्या रस्ते के बीच में अच्छा है तो इस साइड है उस साइड है अपना घर और इस साइड बजाए प्लीज दिलर तो हम अभी दिलर जाएंगे उनको उनका बाइक लोटाएंगे कि चला के अच्छा लागा कि देखिए आदमी लोग कैसा धीठ है अत्ते भी नहीं है थोड़ा साभी मतलब इसका जो लू एंड पावर है वो ठीक है मतलब जिरो से 60 का स्पीड जो ले लेता है यह बढ़िया से ले लेता है और हम आके पहुंच गए है बजाज दिलर वापस तो अपना बेनर से ना निकाल के ठीक ठुक के कहां आ गए सब